गिसान बयू नमस्कार आपका हमारे चैनल में स्वागत हैं तो गिसान बयू आज के इस येडियो में हम बात करेंगे ब्रिवOnid company की विराइटियों के बारे में जी हाँ दोस्तो आपने पाईवनियर का नाम सना होगा पाईवनियर का ही एक ग्रूप इस साल बनाए नया फ्रिवेंड कमपनी का तो दोस्तो यह पाइवनियर का एक गुरूप है मतलब है हम यह सब बोल सकते हैं पाइवनियर मक्का की वेराइटी है दोस्तो आप पहली देख पारे हो DS 31.41, 1P 34 दोनों वेराइटी आप बहुत ही अच्छी हैं इसकी विशस्ताओं के बारे में इसकी रेट के बारे में हम यह स्यूडियो में पूरी जानकारी के साथ में बात करेंगे तो दोस्तो आप हमारे वीडियो पूरा देखे ताकि आपको प्रिवेंड कमपनी यानि प्रिवेंड के बारे में सबी जानकारी आई दोस्तो हम वीडियो को सुरू करते हैं उसके पहले अब तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब पर दीजिए और उसके पास के गंटे के निसान पर भी आवश्य बटन दबा दीजिए ताकि आपको हमारे अन्य वाले वीडियो के नहीं को को टकर देती हैं दूस्तो सेम पितएZE 01 फहली प्रिजि की और ये प्रीवें की Co play सिरे संटे एक के वीडियर है दोस्तो इसमें इसंकर जि 34-0-1 को ठकर देती हैं तो दोस्तों दोनों ही यह एक सेम विराइटी हैं दोस्तों अगर हम DS 41 और P 34 की उससता भी बात करते हैं तो यह है पतली जमीन में भी बहुत अच्छा और बड़ा उत्पादन देती हैं यह बलेक और पिली मिटी दोनों में बहुत ही अच्छी तरह की से सूट हो जाती हैं और दोस्तों इसका जो पुद्दा होता है वो मचबूत होता है इसलिए यह किरता नहीं है और दोस्तों तेज हवा चलने के पच्छाद भी यह किरता नहीं है और दोस्तो जो किसान की मन इच्छा होती है जितना उत्पादन होता है यह इतना ही उत्पादन किसान के अनुसार और खेट के अनुसार देती है दोस्तो अगर हम पी पेते चालेश की रेट की बात करते हैं तो यह 9 सुरुपए की परते हैं डियस इकतल में यानस की बात करते हैं तो ये 11 रुपय की पड़ती हैं दोन्नों अभी ये ड्रिवेंट जो कोटेवा जो की दोस्तों नाम सुनाओगा पॉलिनियर का ही नया गुरूप बनाएं तो दोस्तों यही थी जानकारी जो की कैसी लगी गर अच्छी लगे हो तो वीड कियो में धन्यवाद जे जोन जे कितना